आज राजस्तान उच्च न्याले के पिचतर वर्ष पूर्ण होने पर आयोजित इस अमरत महोश्यों की उनीत बेला पर मंच पर उपस्तित भार्द को विख्षित राष्ट बनाने के संकल्प को सिद्धी में परिवर्टन करने के यग में दिन रात लगे हमारे यसस्वी और तपर्श्वी प्रधानमंतरी आधिनिया स्री नरेंद्र मोदी जी आपका इस राजस्तान की धर्ती पर बहुत-बहुत स्वागत है सर हमारे राजस्तान में एक कहावत है और एक दोवा भी है सोनेरी धर्ती जठे चांदीरो आश्मान रंग रंगीलो रश भरियो मारो प्यारो राजस्तान ऐसे राजस्तान में आपका स्वागत है अभी नंदन है राजस्तान के मानेने राजपाल स्री हरी भाव क्रिसंदाव बागडे साब और हमारे ओनरेबल जस्टिस संजीव खन्ना जी जो हमारे जज्ज हैं ओनरेबल सुप्रीम कोट ऑफ इंडिया के हमारे मुख्य मंत्री मानेने भजलनाल जी शर्मा जी और हमारे चीफ जस्टिस राजस्तान हाई कोट के मानेने एमेम श्री बास्तव जी अन्य उपस्तित वरिष्ट न्याइदीश गण वरिष्ट अधिवक्ता गण कानून चे समंदित शात्रगण जन प्रतिरिदीगण सभी वरिष्ट अधिकारी मैं आप सब को इस परिशर में उपस्तित होने के लिए भाव भिना आपका अभिनंदन करता हूं आपका अश्वागत करता हूं हमें वीरासत में सर्वोतम परंपराएं मिली हैं जिने हम काईम रखना चाहते हैं और ऐसे समारों मनाने का ये उद्देश्य भी होता है इस समारों में आप सब की उपस्तिति ने इस समारों की गरिमा को और बढ़ाया है आप सब की उपस्तिति हाई कोड के सदिश्यों के लिए एक प्रेणा स्रोत रहेगी कि मुझे इसमें संदे नहीं है कि जोद पर उच न्याले के 75 वर्ष के अस्तित्यों का इतियास और इसे जुड़ेवे बार के अस्तित्यों का इतियास वो अपने आप में अद्भुत है अपने आप में गौरानिस करने लाइक है ऐसा कहना बिल्कुल उच्षित होगा कि बार क्याँ कि याथ बार एसोशेशन के पदाधिकारी बी बेठे हैं बार कॉनसेल ऑप इंडिया के पदाधिकारी बेअचें बार ने जस्टिस डिलिवर कुछ नहीं है कि राजस्तान के इस हाई कोट का उद्गाटरन जैपुर के महामई महाराजा सवाई मान सिंग जी द्वारा गुंतीस आठ उन्नीस सो उन्चास को 1949 को जोत्वर में किया गया था और उसके 75 वर्ष पूरे हो रहे हैं इसलिए अगर हम 75 वर्ष की यात्रा देखें तो इसमें बहुत से नया दीश हैं जिन्नों अपना बहुत व्योगदान दिया है लेकिन जस्टिस आरम लोड़ा वो इसी हाई कोट से निकले और देश के चीफ इंडिया भी बने मैं उनका भी यहां स्वागत करता हूं वो टेक्निकली जस्टिस दलवीर भंडारी जी राजस्तान हाई कोट के नहीं थे लेकिन इसी शेर से थे इसी धरती से थे वो इंट्रनेस्टल कोट अब जस्टिस में नियाएदीश के पद पर रहे इसलिए मैं उन स्वागत करता हूं और अबी नंदन करता हूं हूं एक एक फिलिनांद करता हूं जिनका बै इस मंति से सबका स्वागत करता हूं मैं इस अवसब पर एक और आपको बजाई देना चाहता हूँ हाई कोट के फिचतर साल हुए हमारे समिधान को लागू हुए भी फिचतर साल हो गई आदूनी गणराज्य के रूप में भारत की नीव हमारा गौरवशाली समिधान है जिसकी आधार सिला ही न्याई है बाबा साथ भीमराब अमेडगर जी को किसी ने पूछा था कि अगर प्रस्तावना की आत्मा को कहना पड़े तो आप क्या कहेंगे तो उन्होंने का कि लिबर्टी, इक्वलेटी और फ्रेटरलिटी ये हमारे समिधान के प्रस्तावना की आत्मा है जब उनको पूछा गया कि समिधान की आत्मा का जिकर करेंगे और उनके लिए कि आप क्या कहेंगे कि कौन सी समिधान की आत्मा है तो उन्होंने का आर्टीकल थर्टी टू मैं मानता हूं कि ये समिधान की आत्मा है ये बाबा साब का कोट था ऐसे समिधान जिसके 55 साल मानेने प्रधान मंत्री जी के निर्देशा अनुसार हम पूरे देश में बना रहे हैं हमारा समिधान हमारा सम्मान एक कारिकरम में हमारे चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया ओनरेबल टॉक्र डिवाई चंदर्शूर साब भी उस कारिकरम में थे आज उनकी तव्यत ठीक नहीं होने के कारण यहां उपस्तित नहीं है लेकिन हम इंच मंच के माधियम से चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया साब को भी बहुत बहुत बढ़ाई और सुबकामनाएं देना चाते हैं क्योंकि उन्होंने एक बड़ा नवाचार किया है इस्तानिय भाषा और राजी की भाषा का भी न्याय के चेत्र में मैथफून रोल होता है और इसलिए इसी को ध्यान में रखते हुए सूप्रिम कोट ने अधिक से अधिक चेत्रिये भाषाओं में फैसला उपलुद कराना शुरू कर दिया है और यह उन्रेबल चीफ जस्तिस डॉक्टर डीवाई चंदर्शूर साब की पहल है हम आपका बहुत-बहुत स्वागत और अभिनंदन करते हैं मैं गर्वे से कह सकता हूं कि राजसान हाई कोट जोद्फुर भारत का ऐसा पहला हाई कोट था जिसने 1950 में समिधान के आर्टिकल 348-2 के तैथ अपनी कारवाई हिंदी में करना शुरू कर दिया था इन 1950 उसके बाद 1969 में उतरपरदेश हाई कोट ने फिर 1971 में मध्यपरदेश हाई कोट ने और 1972 में बिहार हाई कोट ने हिंदी का परियोग शुरू किया था हम पहले थे देश में इसके लिए भी जिनोंने भी ये इनिसेशन लिया उनको भी मैं बदाई और सुबकाम नहीं देता हूं भी सबसर पर सर जस्टिस की बात समिधान में भी की गई है नियाय में आसानी परतेख भारतिये नागरी का अधिकार है जिसको हमारे प्रदान मंत्री जिन कहा है इज ओफ लिविंग हम अगर देखेंगे पिछले कई सालों के निरणों को तो हम पाएंगे कि इज इज ओफ लिविंग के साथ साथ इज ओफ जस्टिस को बढ़ावा देकर के प्रदान मंत्री जी ने सीटिजन सेंट्रिक टेकनोलोजी डिवन मौडरल लीगल सिस्टम इस देश को दिया है इसके लिए प्रदान मंत्री जी हम आपका बहुत बहुत आभार परकट करते हैं मैं इस अवसर पर कहना चाहता हूँ कि हमने 1562 ऐसे कानून जिनकी कोई आफशिक्ता नहीं थी उनको आपके निर्दे सानुसार हमने रद कर दिये हैं रिपील कर दिये हैं ये कानूनों की संख्या 1562 है एक जुलाई 2024 से पुराने हमारे जो अपनी विशिंग काल के जो हमारे क्रिमिनल लॉज से भारतिये दंड सहिता CRPC Indian Evidence Act इनको भी हमने संसोदित करके भारत की भरतमान परस्तिती के अनुरूप लागू कर दिया है एक जुलाई 2024 से अंग्रेजों को भारत के नागरिकों को दंड देना था इसलिए वो भारतिये दंड सहिता लेकर के आए आजिने मोदी जी को भारतिये नागरिकों को न्याय देना है इसलिए मोदी जी भारतिय नियाई सहिंता लेकर के आए, ये एक मैत्वण पड़ाव है, मैं इस समंद में पुने आप सब को बदाई देता हुआ, अपनी सुबकामनाय देता हुआ, अपनी वानी को विराम देता हूँ, और एक 75 साल का जो ये इतियास है, इसमें नियाई तंत में जो विश्वास है, ये हमेशा बना रहे और बना रहेगा, इसी आशा और विश्वास के साथ आपको पुने बदाई देता हुआ, अपनी वानी को विराम देता हूँ, जै भारत!